Small cap category का एक जाना माना नाम Axis small cap mutual fund. इस म्यूचुअल फंड को लेकर के रिटेल इन्वेस्टर्स के मन में संदेह की स्थिति उत्पन्न हो रही है कि जहां पर इस कैटेगरी के अन्य म्यूचुअल फंड की जब बात कर लें, जैसे निपॉन इंडिया हो गया, bank of India small cap हो गया, क्वांट स्मॉल कैप हो गया, जो कि रिटर्न के मामले में काफ़ी आगे निकल चुके हैं, तो क्या Axis Axis small cap mutual fund में इस समय अपने इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू करना समझदारी की बात है या फिर अपने इन्वेस्टमेंट को डिसकंटिन्यू कर देना चाहिए। इसके रिगार्डिंग इस वीडियो में हम लोग टेक्निकल पॉइंट्स पर डिटेल में एनालिसिस करने जा रहे हैं कि क्या वाकई में Axis small cap under performer बन करके उभर रहा है पिछले दो तीन सालों से। ये वीडियो देखना आपके लिए बेहद जरूरी है अगर आपका एक्सिस स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट है या फिर भविष्य में आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो इसका फंड साइज काफ़ी अट्रैक्टिव है, लगभग चौ साढ़े तेईस हज़ार का, साढ़े तेईस हज़ार करोड़ का फंड साइज यहाँ पर हो चुका है इस फंड का। और यहाँ पर अगर मैं इसकी होल्डिंग्स की बात करूँ तो 111 स्टॉक्स में इस म्यूचुअल फंड की होल्डिंग है। चूँकि ये स्मॉल कैप कैटेगरी का फंड है तो दो सौ इक्यावन से लेकर के और लगभग बावन सौ कंपनियां लिस्टेड हैं, तो इतने इनके पास फ्लेक्सिबिलिटी होती है स्मॉल कैप कैटेगरी में होने की वजह से कि वो अपना पैसा इतनी कंपनियों में लगा सकते हैं, मतलब दो सौ इक्यावन सीरियल नंबर से लेकर के बावन सौ सीरियल नंबर तक। हालांकि टॉप की जो 200 कंपनी होती है, 250 कंपनी होती है, उसी में जो ज़्यादा फंड मैनेजर होते हैं वो फंड को एलोकेट करते हैं। तो यहाँ पर होल्डिंग के मामले में देख सकते हैं 111 स्टॉक्स में इनकी होल्डिंग है। इसके अलावा अगर यहाँ पर एक्सपोजर हम लोग देखें तो तिरानवे परसेंट एक्सपोजर जो है वो इक्विटी में है। इसके बाद अगर डेट की बात करें तो डेट में एक्सपोजर जो है वो सात परसेंट है, ठीक है। और इसके साथ ही साथ कुछ और टेक्निकल पॉइंट्स पर अगर अगर हम लोग जाएं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका अल्फा भी काफ़ी अट्रैक्टिव है। अल्फा हमें ये बताता है कि ये अपने बेंचमार्क से कितना रिटर्न बना करके देगा। तो देखिए ये बेंचमार्क से पाँच दशमलव छः प्रतिशत ज़्यादा है, यानी कि ये अपने बेंचमार्क से इतना देगा। और बीटा हमें ये बताता है कि कोई भी फंड अपने बेंचमार्क से कितना ज़्यादा वोलेटाइल है। अब बीटा का वैल्यू एक से जितना कम होगा उतना हमारे लिए अच्छा है। कैसे, ध्यान से सुनिएगा। अगर मान लीजिए कि बेंचमार्क इसका 10% का मार्केट में उछाल दिखाता है तो ये फंड हमें कितना उछाल दिखाएगा, तो ये जो 10% है इसका पहले बीटा में मल्टीप्लिकेशन होता है, यानी कि कितना आ जाएगा 6.3, और इस अल्फा को इसमें जोड़ दिया जाता है 5.6। अब यहाँ पर देख लीजिए छः तीन नौ और छः पाँच ग्यारह, यानी कि अगर 10% बेंचमार्क उछला तो ये 12% के करीब उछलेगा, ठीक है। इसके साथ ही साथ शार्प रेशियो और शॉर्टनिंग रेशियो हमें एक तरीके से डाउन साइड प्रोटेक्शन के बारे में हमें बताता है। तो ये पॉजिटिव में जितना ज़्यादा होगा उतना हमारे लिए बेहतर है। तो यहाँ पर अगर आप इन टेक्निकल आंकड़ों से देखें तो ये कहीं ना कहीं बेंचमार्क के हिसाब से थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस हमें दे रहा है। तो नो डाउट यहाँ से तो इनका परफॉर्मेंस ठीक लग रहा है, लेकिन ये जो मैं आपको ग्रो के ऑफिशियल डेटा के हिसाब से बता रहा हूँ, यहाँ पर इनका पूरा डेटा नहीं है। यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं, ऑल पर मैं सेलेक्ट करता हूं तो अब आप अपने स्क्रीन पर देखिएगा डेट जो आ रहा है वो 2018 से आ रहा है, जबकि ये फंड जो है वो काफ़ी पुराना है। तो इस फंड के बारे में और डिटेल में जानने के लिए हमें एक्सिस के ऑफिशियल जो वेबसाइट है उस पर चलना होगा और साथ ही साथ कुछ और टेक्निकल डेटा और इसके पीयर से कंपैरिजन करने के लिए कुछ और चीज़ों को हमें कंसीडर करना होगा। जैसे अगर मैं यहाँ पर इनके पीयर से इनका कंपैरिजन अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए इसका जो कैटेगरी एवरेज है पिछले एक साल में, मतलब small cap category में जितने भी म्यूचुअल फंड्स हैं उनका जो कैटेगरी एवरेज था वो पचास दशमलव सात परसेंट था और इसका यानी कि एक्सिस का इकतालीस दशमलव दो था। तीन साल में कैटेगरी एवरेज जो था वो सत्ताईस परसेंट का था और इसका छब्बीस दशमलव सात परसेंट का था। पाँच साल में कैटेगरी एवरेज चौंतीस परसेंट का था और ये इकतीस दशमलव नौ परसेंट का था। यानी कि अगर पाँच साल के, तीन साल के और एक साल के आंकड़े में अगर हम लोग देखें तो ये अपने कैटेगरी एवरेज को बीट नहीं कर पा रहा है इस आंकड़े के हिसाब से, ठीक है। इसके साथ ही साथ एक्सिस एएमसी के ऑफिशियल वेबसाइट पर हम लोग आ चुके हैं। आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे Axis small cap mutual fund मैंने यहाँ पर ओपन कर रखा है। अगर मैं एक साल का यहाँ पर सी ए जी आर रिटर्न देखूँ तो बयालीस दशमलव आठ जीरो आठ परसेंट का है। अगर मैं इसको बढ़ा करके तीन साल सेलेक्ट करता हूँ तो अब आप देख पा रहे होंगे तीन साल में इसने लगभग पच्चीस दशमलव जीरो दो का रिटर्न दिया है। पाँच साल का अगर मैं चार्ट दिखाऊं तो पाँच साल में इसने बत्तीस दशमलव तीन सात परसेंट का रिटर्न दिया है। और सिंस इंसेप्शन की अगर हम लोग बात करें तो इस फंड ने सिंस इंसेप्शन छब्बीस दशमलव एक छः प्रतिशत का रिटर्न रिटेल इन्वेस्टर्स को बना करके दिया हुआ है। थोड़ा सा और डीप में चलते हैं और यहाँ पर देखते हैं कि एक साल में, तीन साल में और पाँच साल में और सिंस इंसेप्शन, देखिए ये फंड जो है वो 2013 से फंड है तो काफ़ी पुराना ये फंड है। और इसके बाद अगर हम लोग निफ्टी स्मॉल कैप 250 टीआरआई की बात करें जो कि इसका बेंचमार्क है, तो देखिए एक साल में बेंचमार्क ने जो रिटर्न बना करके दिया है वो अंठावन दशमलव नौ एक का दिया है और इस फंड ने अपने बेंचमार्क को बीट नहीं किया है। तीन साल में अगर आप देखेंगे तो पच्चीस दशमलव दो छः और छब्बीस दशमलव दो छः और ये पच्चीस दशमलव जीरो दो। और अगर आप पाँच साल का चार्ट देखेंगे तो बत्तीस दशमलव पाँच पाँच और बत्तीस दशमलव तीन सात के करीब आ रहा है। तो ये और ये में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर डिफरेंस नहीं है। एक साल में निश्चित तौर पर बेंचमार्क काफ़ी बड़े मार्जिन से आगे निकल रहा है, लेकिन तीन साल और पाँच साल की जब बात की जाती है तो इनका रिटर्न लगभग इसके बराबर है, हालांकि थोड़ा सा इससे कम जरूर है लेकिन लगभग इसके बराबर है। और जब बात की जाती है सिंस इंसेप्शन की, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सिंस इंसेप्शन में जो बेंचमार्क है वो बाईस दशमलव चार दो परसेंट का रिटर्न दे रहा है और इस फंड के द्वारा छब्बीस दशमलव एक छः परसेंट का रिटर्न दिया जा रहा है। यानी कि सिंस इंसेप्शन जब से ये प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है तब से ये अपने बेंचमार्क को काफ़ी अच्छे मार्जिन से यहाँ पर बीट कर पा रहा है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब अगर इसके पीयर से इसका कंपैरिजन करें तो सबसे पहले मान लीजिए हम लोग यहाँ पर आ, अगर मैं एयूएम वाइज सेलेक्ट करता हूँ, जिस म्यूचुअल फंड का small cap category में सबसे ज़्यादा एयूएम है, तो निपॉन इंडिया नंबर वन पर आता है जिसका एयूएम साठ हज़ार करोड़ को भी पार कर चुका है। दूसरे नंबर पर H D F C small cap आता है तैंतीस हज़ार एक सौ बयासी करोड़ के साथ। तीसरे नंबर पर एसबीआई स्मॉल कैप आता है बत्तीस दशमलव सात छः एक करोड़ के आसपास और बत्तीस हज़ार सात सौ इकसठ करोड़ के आसपास। और चौथे नंबर पर क्वांट आता है चौबीस हज़ार के आसपास। पाँचवें नंबर पर आता है AXIS SMALL CAP तेईस हज़ार तीन सौ निन्यानवे करोड़ के आसपास। तो यहाँ पर आप समझ पा रहे होंगे कि टॉप फाइव में ये म्यूचुअल फंड है, यानी कि टॉप फाइव अगर पॉपुलर पॉपुलर म्यूचुअल फंड्स की बात करें जिसका सबसे बड़ा एवीएम है तो उसमें AXIS SMALL CAP आ रहा है, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर रिटर्न के मामले में सेलेक्ट करूँ, जैसे मैं टॉप जो रिटर्न देने वाले फंड्स हैं उनको मैं पिछले पाँच साल के आंकड़े के हिसाब से एडजस्ट करूं, तो अब आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे क्वांट जो है वो नंबर वन पर आ जा रहा है, जो कि बावन दशमलव तीन चार परसेंट का रिटर्न दिया है। बैंक ऑफ इंडिया दूसरे नंबर पर आ रहा है बयालीस दशमलव जीरो पाँच के से। निपॉन इंडिया जो है वो चालीस परसेंट के साथ तीसरे नंबर पर है। कैनरा रोबैको जो है वो उनतालीस नंबर उनतालीस परसेंट के साथ चौथे नंबर पर है। अगर मैं एक्सिस बैंक को ढूंढने जाऊँ तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एक्सिस बैंक यहाँ पर इतना नीचे जाकर के आपको दिखेगा। एक्सिस बैंक जो है वो इतना नीचे आपको दिखेगा इकतीस दशमलव नौ चार परसेंट के आसपास पिछले पाँच साल में जो रिटर्न इन्होंने बना करके दिया हुआ है। तो यहाँ से अब आपको समझ में आ रहा होगा कि देखिए रिटर्न के मामले में एक्सिस जो है वो सिंस इंसेप्शन की जब बात की जाती है तो वो अपने बेंचमार्क को बीट कर पा रहा है। और चूंकि ये बहुत पॉपुलर फंड है, टॉप फाइव में ये आ रहा है एवीएम वाइज अगर हम लोग बात करें तो। देखिए यहाँ पर रिटर्न जो है small cap category में बहुत ज़्यादा वेरी करता है। जैसे अगर मैं यहाँ पर आपको एग्जांपल दिखाऊं क्वांट स्मॉल कैप का, क्वांट स्मॉल कैप का अगर आप एग्जांपल देखेंगे तो ये सबसे ज़्यादा रिटर्न बना करके दिया है, लेकिन ये फंड जो है वो सबसे ज़्यादा वोलेटाइल भी होगा। अगर मैं आपको इस फंड के बारे में और डिटेल में अगर आपको दिखाऊं तो इनका जो बीटा है वो काफ़ी हाई आपको देखने को मिलेगा, जो हमने अभी देखा AXIS SMALL CAP की तुलना में। जैसे अगर इस स्मॉल आप देख पा रहे होंगे अपने स्क्रीन पर क्वांट के बारे में थोड़ा सा डिटेल हम लोग यहाँ पर देखते हैं तो देखिए क्वांट इंसेप्शन डेट जो है वो 2013 का आ रहा है। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पर और चीज़ें दिखाऊं तो यहाँ पर देखिए टर्न ओवर जो रेशियो है इसका वो छियासी दशमलव सात सात परसेंट का है, यानी फ्रिक्वेंटली ये अपने जो स्टॉक्स हैं उसमें परिवर्तन करते रहते हैं, लगातार ये अपने स्टॉक्स में परिवर्तन करते रहते हैं, यानी कि रिस्क बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, जिसकी वजह से ये जो रिटर्न है वो आ तो रहा है लेकिन रिस्क भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पर मैं और भी चीज़ें अगर आपको दिखाऊं तो इनका स्मॉल कैप में जो एक्सपोजर है वो अंठावन दशमलव छः परसेंट का है, लार्ज कैप में अट्ठारह दशमलव पाँच परसेंट का है और मिड कैप में इनका एक्सपोजर फाइव पॉइंट नाइन परसेंट का है। और साथ ही साथ डेट और कैश में इन्होंने बारह दशमलव नौ परसेंट होल्डिंग रख रखी है। अगर मैं और ज़्यादा आपको दिखाने की कोशिश करूँ, जैसे अगर मैं एक्सिस का अगर आपको डेटा दिखाऊं तो एक्सिस में आप इन सभी चीज़ों को देख करके थोड़ा सा और इसके बारे में डिटेल में समझ पाएंगे। जैसे देखिए मैं यहाँ पर एक्सिस को सेलेक्ट करता हूँ और एक्सिस में देखते हैं कि इसका टर्न ओवर रेशियो जो है वो कितना है। टर्न ओवर रेशियो हमें ये बताता है कि कितना फ्रिक्वेंटली कोई एएमसी जो है वो उस म्यूचुअल फंड के स्टॉक्स में परिवर्तन कर रही है। तो इसका टर्नओवर रेशियो जो है वो केवल और केवल तेईस दशमलव एक नौ परसेंट है, यानी ये एक बार इनका जो स्टाइल है इन्वेस्टमेंट करने का वो एक बार इन्वेस्ट करके और उसको होल्ड करके रखते हैं, एक बार इन्वेस्ट करके और उसको होल्ड करके रखते हैं। ये ज़्यादा फ्रिक्वेंटली अपने स्टॉक्स में चेंज नहीं कर रहे हैं। तो जबकि आप क्वांट में देखेंगे तो वो फ्रिक्वेंटली अपने स्टॉक्स में चेंज कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो ज़्यादा वोलेटाइल हो जाता है। उसका जो अगर आप बीटा देखेंगे तो वो काफ़ी हाई होगा। अगर मैं आपको क्वांट का बीटा दिखाने की कोशिश करूं, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे क्वांट स्मॉल कैप का डेटा, और यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर आपको इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में दिखाने की कोशिश करूं, टेक्निकल डेटा से हमें थोड़ा सा क्लियरिटी जरूर आएगी इसके बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो बीटा है वो पॉइंट नाइन फाइव है, जबकि उसका बीटा कितना था, पॉइंट सिक्स समथिंग था। और इसका अल्फा देख पा रहे होंगे तो ये फंड जो है वो ज़्यादा वोलेटाइल होगा। देखिए ये रिटर्न तो हमें ज़्यादा बना करके देगा, लेकिन जब मार्केट क्रैश होता है, जब मार्केट गिरता है तो ये फंड ज़्यादा गिरेगा भी। जैसे कैसे अगर मैं आपको एग्जांपल दिखाऊं, मान लीजिए मार्केट में दस परसेंट का उछाल हुआ तो ये कितना उछाल दिखाएगा, दस गुणे नौ दस दशमलव नौ पाँच यानी नौ दशमलव पाँच तो ये हो गया, और अल्फा जा करके इसमें जुड़ता है तो पाँच दशमलव दो सात यानी सात और ये सात हो गया और नौ पाँच चौदह। ये फंड हमें चौदह दशमलव सात सात परसेंट का यानी पौने पंद्रह परसेंट का उछाल दिखाएगा अगर बेंचमार्क दस परसेंट ऊपर उठता है तो। और जो एक्सिस था वो कितना उठा रहा था, वो लगभग आपका ग्यारह से बारह परसेंट के बीच में उठा रहा था। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जब आप यहाँ पर रिटर्न ज़्यादा ले रहे हैं तो यहाँ पर रिस्क भी ज़्यादा है। अगर आप इसका शार्प रेशियो देखेंगे, शॉर्टिनो रेशियो देखेंगे तो ये कम है एक्सिस म्यूचुअल फंड से स्मॉल कैप कैटेगरी में। क्यों? क्योंकि ये आपको उतना डाउन साइड प्रोटेक्शन नहीं प्रोवाइड करेगा जितना एक्सिस आपको प्रोवाइड करेगा। इसी वजह से इसका बीटा हाई है, क्योंकि ये लगातार अपने स्टॉक्स में परिवर्तन करते रहते हैं। तो यहाँ से आप समझ पा रहे होंगे कि जो फंड आपको ज़्यादा रिटर्न बना करके दे रहा है वो आपके लिए रिस्क भी ज़्यादा लेकर के आ रहा है। तो अब आते हैं अगर फाइनल वर्डिक्ट पर कि क्या हमें एक्सिस में अपने इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू करना चाहिए। देखिए सिंस इंसेप्शन में इस फंड ने 26 परसेंट का रिटर्न बना करके दिया है। 2013 से ये फंड है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव एक तरीके से आपको एक तरीके से रिटर्न बना करके दे रहा है। देखिए कोई भी म्यूचुअल फंड हमेशा सालों साल, ऐसा नहीं है कि जब से वो चला है तब से वो लगातार चलता रहेगा। अगर आप पिछले दो तीन साल, चार साल, पाँच साल पीछे जाएंगे तो एक्सिस के प्रत्येक म्यूचुअल फंड का बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आ रहा था। अभी जो इन्होंने स्टॉक्स पिक कर रख के रखा हुआ है, हो सकता है कि वो स्टॉक्स में अभी रैली ना चल रही हो। देखिए हमेशा एक साइकिल होता है, जैसे अभी आपने देखा होगा कि एच डी एफ सी का जो डिफेंस फंड था वो बहुत अच्छा रिटर्न दे रहा था, लेकिन अभी कुछ एक आध महीने से अगर आप देखेंगे तो वो माइनस में रिटर्न दे रहा है। तो हर एक समय एक सेक्टर का साइकिल चल रहा होता है। अब इन्होंने जिस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट किया और उस सेक्टर के जिस स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट किया, हो सकता है कि वो रिटर्न ना दे रहा हो, लेकिन आने वाले समय में ऐसा नहीं होगा कि वो हमेशा ही रिटर्न नहीं देगा। तो जिस प्रकार से इनका सिंस इंसेप्शन इनका रिटर्न है वो काफ़ी अट्रैक्टिव है। अगर आप S B I small cap का देखेंगे तो उनका भी लगभग इसके आसपास रिटर्न रहता है। तो निश्चित तौर पर अगर आप पहले से इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपके लिए ये एक अच्छा फंड है, आपको अपना इन्वेस्टमेंट इसमें कंटिन्यू करना चाहिए। क्योंकि आज आप क्वांट को देख करके उसमें जाने की सोच रहे होंगे, बैंक ऑफ इंडिया को देख करके सोच रहे होंगे, निपॉन की देख करके सोच रहे होंगे। यही सेम परिस्थिति आज से पाँच साल पहले एक्सिस के साथ था। एक्सिस टॉप परफॉर्मर में आ रहा, आ रहा था, लेकिन आज टॉप परफॉर्मर जो है वो चेंज हो चुका है। हो सकता है आने वाले दो साल में क्वांट, निपॉन और बैंक ऑफ इंडिया भी टॉप परफॉर्मेंस में ना हो। तो इस तरीके से अगर आप बार बार अपने इन्वेस्टमेंट को डिस्टर्ब करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके कंपाउंडिंग पर इफेक्ट पड़ रही होती है। अगर आप यहाँ पर, अगर आप ध्यान से सुनिएगा, अगर आप ये चाहते हैं कि इस फंड से निकल करके दूसरे फंड में जाने के लिए, तो अगर आपके पास टैक्स हार्वेस्टिंग करना है तो वहाँ से अगर कुछ अमाउंट आप वहाँ से निकाल सकते हैं और अगर आप चाहते हैं तो दूसरे फंड में जा सकते हैं। लेकिन आपको ये भी समझना होगा कि यहाँ पर जब आप एंट्री लेंगे तो आप आज के प्राइस पर एंट्री लेंगे जो कि काफ़ी ओवर वैल्यूड हो चुका है small cap category की जब बात की जाती है तो। तो उस हिसाब से अगर मार्केट क्रैश होता है तो निश्चित तौर पर small cap category बहुत ज़्यादा क्रैश होगा, जिसकी वजह से आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो अगर आपका इन्वेस्टमेंट पाँच साल छः साल पुराना है एक्सिस के साथ, तो मेरे हिसाब से आपको उसमें बने रहना चाहिए। और अगर आप एक फ्रेश इन्वेस्टर हैं जो कि सोच रहे हैं small cap category चुनने के लिए, तो आप चाहते हैं तो AXIS SMALL CAP को आप स्किप कर सकते हैं, बाकी दूसरे small cap category के फंड को आप कंसीडर कर सकते हैं, जिसमें निपॉन इंडिया स्मॉल कैप जो है, जिनका बीटा भी अट्रैक्टिव है और वो काफ़ी अच्छा रिटर्न भी बना करके दे रहे हैं। कहने का मतलब कि वो डाउन साइड प्रोटेक्शन आपको प्रोवाइड करेंगे क्वांट स्मॉल कैप की तुलना में। तो अगर आप एक फ्रेश इन्वेस्टर हैं तो आप निपॉन इंडिया स्मॉल कैप को कंसीडर कर सकते हैं, और अगर आप पहले से इन्वेस्ट कर रहे हैं एक्सिस में तो आप अपने इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये इनका जो रिटर्न है निश्चित तौर पर पिछले पाँच साल में बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है, लेकिन उसके आसपास वो है, क्योंकि इसका रीजन ये है कि हो सकता है कि इन्होंने जो स्टॉक्स पिक किया वो चल ना रहा हो। तो हालांकि ये पूरा डिसीजन आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कंटिन्यू करना चाहते हैं या फिर डिसकंटिन्यू करना चाहते हैं, लेकिन जो टेक्निकल डेटा है, जो टेक्निकल डेटा कह रही है वो उसके हिसाब से मैंने आपको एक्सप्लेन किया है और उम्मीद करता हूं आपके सारे डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। बावजूद इसके अगर आपका कोई प्रश्न रह जाता है तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।